इन विजल मैन चैप्टर नाइन हिंदी समरी मिश्टर थॉमस मार्वल एक आराम प्रिय छोटे कदवाले प्रकृती प्रेमी व्यक्ती है वो सड़क के किनारे यह निर्णे कर रहे थे कि कौन सा जूता पहनू तभी पीछे से आवाज आती है अपने जूतों के चकर में उन्होंने उस पर ध्यान ही नहीं दिया पर बाद में जब वह वहाँ देखती हैं तो वहाँ पर तो कोई था ही नहीं आवाज फिर से आई तो उन्हें लगा कि कोई मजाक कर रहा होगा जफे सराब का नसा उनके उपर चड़ गया है पर बार बार आवाज आने से वह जौग गय थे अद्रिश आदमी ने पत्थर मार कर थौमस को यकीन दिलाने के कोशिस की कि वह एक इंसान है पर मिश्टर मार्वल यह मानने को तयार ही ना थे मिश्टर मारवल ने अंत में अंद्रिश आदमी का हाथ चूकर यह मैसूस किया कि वह तो एक मनुष्य है तब अद्रिश आदमी ने मिश्टर मारवल से मज़त मागने की कोसिस की यह सुनते ही मिश्टर मारवल दुविधा में फज गय कि यह मैं इसकी मदद कैसे कर सकता हूँ यह तो अद्दिस है तो मैं इसकी मदद कैसे करूँ तब अद्रिश आदमी ने मारवल को धमकाना सुरू कर दिया कि वह उसकी मदद करेगा और यह भी बोला कि अगर उसने धोका दिया तो ठीक ना होगा अंत में मिश्टर मारोल को मानना ही पड़ता है